Hello friend, techfinity में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं I mobile pay से आप लोग किसी की भी बैंक में मनी को transfer कर सकते हैं, या आप लोग कॉन्टैक्ट के द्वारा भी कर सकते हैं, या आप लोग किसी के भी QR code को स्कैन करके मनी transfer कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप बताई जाएंगी इस वीडियो में, तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको imobile pay ऐप आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाता है इस ऐप का। तो फ्रेंड आपको नीचे आके आपको ऑप्शन मिल जाता है फर्स्ट में ही fund transfer का, तो इसके बारे में बाद में बाद में बात करेंगे। तो फ्रेंड नीचे आके आपको ऑप्शन मिल जाता है स्कैन टू पे। तो यहाँ से आप क्लिक करके आप, आप किसी का भी QR code को स्कैन कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग शॉप पे या रेस्टोरेंट पे जाते हैं तो यहाँ से फ़ोन पे, गूगल पे आप ले सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे फ़ोन पे लिया। फ़ोन पे लेने के बाद आपको यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है फ्रेंड, आपको अमाउंट डालनी है यहाँ पर सिंपल एंटर अमाउंट में, और यहाँ से पे कर सकते हैं किसी भी प्लेटफॉर्म पे, जैसे फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे। तो इस तरह से हो जाता है। ये फर्स्ट तरीका है। उसके बाद आपको फ्रेंड ऑप्शन मिल जाता है fund transfer का। तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा इस ऑप्शन पर आके। तो यहाँ पर हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाता है ऊपर जाके। तो फ्रेंड यहाँ पर अगर आपने पहले से पे किया हुआ तो यहाँ से आप उसका नाम एंटर करेंगे और सीधे transfer कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं मानता हूँ कि आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो आपको क्या करना है, आप अगर आपके पास कोई कॉन्टैक्ट है तो पे टू कॉन्टैक्ट पे क्लिक करके आप यहाँ पर उसकी यूपीआई आईडी डालेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर अमाउंट डालनी होगी और यहाँ से आप पे कर सकते हैं कॉन्टैक्ट के द्वारा। ये सेकंड तरीका है। उसके बाद आपको ऑप्शन मिल जाता है फ्रेंड यहाँ पर फास्ट transfer का, मतलब क्विक रिचार्ज का। उसके बाद आपको ऑप्शन मिल जाता है ऐड मैनेज का। फ्रेंड सबसे आसान तरीका यही होता है। तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ऐड मैनेज पे और यहाँ से आपको यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। अग-, अगर आप यहाँ पे ICICI bank में आप transfer कर रहे हैं तो ICICI पे टिक रहना है। अगर आप दूसरी बैंक में transfer कर रहे हैं तो आप यहाँ पे अदर बैंक पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको, आपको यहाँ पे अकाउंट का नेम एंटर करना होगा, जो होल्डर नेम होगा, अकाउंट नंबर, री एंटर, IFSC code, ये सारी चीज़ें डालने के बाद आप यहाँ पर नीचे आके प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। ये सारी चीज़ें डालने के बाद तो यहाँ पर हमने एंटर किया। उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरह से दिखा जाता है। तो यहाँ पे यहाँ पर देखकर उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देंगे। फ्रेंड जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हमारे पास एक ओटीपी आएगा, हम जिससे भेजते हैं। यहाँ पर ओटीपी आ चुका है। ओटीपी आने के बाद आपको यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। तो यहाँ पर जिसको भी हम भेज रहे हैं उसका यहाँ पर डिटेल आ जाएगी ऊपर टॉप में। उसके बाद यहाँ पे हम अमाउंट डालेंगे। तो जो भी अपनी अमाउंट डालना चाहते हैं आप डाल सकते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल के द्वारा मैंने यहाँ पे 5 दिया, एंटर कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर रिमार्क्स दे सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर transfer किस तरह से करनी है, आप नाउ या लेटर पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हम नाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर प्रोसीड पे जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से कंफर्म के लिए आ जाता है। तो यहाँ पे हम कंफर्म कर देंगे। एंड जैसे हम कंफर्म करेंगे उसके बाद यहाँ पे अपना you pin अपना एंटर करना होगा जो हम हमने आई मोबाइल में सेट किया है। तो वो पिन डालने के बाद यहाँ से ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली हो जाती है। तो यहाँ से हम इसको स्क्रीनशॉट लेकर जिसको भी हम बैंक में transfer कर रहे हैं उसको हम यहाँ सेंड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग किसी भी बैंक में मनी को transfer कर सकते हैं।